Chanakya Neeti में आचार्य chanakya ने कहा है कि पुरुषों को चार बातें हमेशा अपनी पत्नी से छिपा कर रखनी चाहिए, वरना उनकी गृहस्थी बिगड़ते देर नहीं लगती। आइए जानते हैं वे कौन सी चार बातें हैं जिन्हें हमेशा पत्नी से राज बनाए ही रखना चाहिए। तो पहला है दोस्तों, कमजोरी। आचार्य chanakya कहते हैं कि पुरुषों को हमेशा अपनी कमजोरी को पत्नी से छिपा कर रखना चाहिए। ऐसा न करने पर विभिन्न मौक़ों पर वह अपना काम निकलवाने के लिए आपकी कमजोरी का फ़ायदा उठा सकती है, जिससे आपको सार्वजनिक ज़िंदगी में लज्जित होना पड़ सकता है। दूसरी है दोस्तों कमाई। आचार्य chanakya के अनुसार पति को अपनी कमाई के बारे में पत्नी को पूरी तरह नहीं बताना चाहिए। इसकी वजह यह है कि पति की सही आमदनी के बारे में जानकर वह उस पर अपना कब्जा जमा लेती है, उसे अपना समझ लेती है और उसे खर्च करने से रोकने लगती है, जिससे पति को एक एक पैसे के लिए भी तरसना पड़ जाता है। तीसरा है दोस्तों दान। आचार्य chanakya के मुताबिक दान हमेशा गुप्त रूप से करना चाहिए। यहाँ तक कि अपनी पत्नी को भी नहीं बताना चाहिए कि आपने कहाँ पर कितना दान दिया है। अगर आप ऐसा नहीं करते तो उस दान का कोई मोल नहीं रह जाता और आपका सारा पुण्य फल व्यर्थ हो जाता है। और चौथी चीज़ जिसे आपको अपनी पत्नी से छिपाना चाहिए हमेशा, वो ये है कि अपमान। आचार्य chanakya कहते हैं कि अपने अपमान के बारे में भूल कर भी पत्नी को नहीं बताना चाहिए। इसकी वजह यह है कि कोई भी पत्नी अपने पति का अपमान बर्दाश्त नहीं कर सकती। ऐसे में विवाद शांत होने के बजाय गुस्से में और बढ़ सकता है, जिसका खामियाजा पूरे परिवार को भुगतना पड़ता है।